हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का स्वागत है Magnet Brains Hindi Medium में, जो आपको प्रोवाइड करता है सातवीं से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि भाई एक चैप्टर या दो चैप्टर आपको फ्री में पढ़ाया और उसके बाद कह दे भाई किसी तरह का सब्सक्रिप्शन लो, कोई सा चार्ज पे करो, तब जाके कंप्लीट वीडियोस मिलेगी। तो भाई ऐसा यहाँ नहीं है, यहाँ आपको मिलता है best quality content, complete content, और इसके लिए आपको किसी तरह का कोई भी चार्ज नहीं पे करना। भाई ये तो बहुत अच्छी बात। चलो इसी बात के साथ करते हैं आज के सेशन को स्टार्ट। तो आज हम पढ़ने वाले हैं एक बेहतरीन चैप्टर जो कि है प्रायिकता, जो कि आपके कक्षा दसवीं का पार्ट पंद्रह अंतिम चैप्टर है, और इसको हम करने वाले हैं मात्र तीस मिनट में फुल्ली रिवाइज, यानी ये सुपर 30 min revision के अंदर हम इस चैप्टर को फुल्ली रिवाइज करने वाले हैं, जिसके अंदर हम इसके सभी कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे। साथ ही साथ आपके बोर्ड के एग्जाम में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आते हैं उससे रिलेटेड, भाई जो आपके बोर्ड के एग्जाम में क्वेश्चन है उससे रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी डिस्कस करने वाले हैं। तो भाई आखिर तक बने रहना, एक एक सेकंड कीमती है यहाँ पर, सभी पूरा देखना है, और अपने फ्रेंड सर्कल में भी जरूर इसे शेयर कर देना, जिससे उनको भी इसका फायदा मिल पाए। डन। और भाई इसको स्टार्ट करने से पहले आपको बताना चाहता हूं कि भाई हम इस चैप्टर में अभी तक क्या-क्या चीजें पढ़ चुके हैं। तो इस चैप्टर में पहले ही हम पढ़ चुके हैं, पूरे NCERT का सॉल्यूशन कर चुके हैं, ओके, जिसमें हमने उसके प्रश्नावली के क्वेश्चन, उदाहरण के क्वेश्चन सब कंप्लीट कर लिए थे। उसके साथ साथ आपसे आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो एमसीक्यूज क्वेश्चन जो आते हैं उसकी भी पूरी सीरीज कंप्लीट कर चुके हैं। साथ ही साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की पूरी सीरीज ऑलरेडी ही कंप्लीटेड है, ओके। और साथ ही साथ इसका वन शॉट रिवीजन भी हमने कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो जरूर देख लेना, और उसके लिए आपको जाना होगा इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पे, जहां पर पूरी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, जिसके अंदर आप प्रायिकता के सभी चैप्टर्स पढ़ पाओगे, समझ पाओगे और सभी सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर कर पाओगे, जिससे कि आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली, ओके। और भाई यहाँ तो हम कर ही रहे हैं इसका सुपर 30 min revision, यानी आज भी बेहतरीन तरीके से कंप्लीट होने वाला है। और साथ ही साथ अगर आप चाहते हो कि आपको नोट, आप नोट्स की रिक्वायरमेंट आपको भाई आप अपनी स्टडी के लिए नोट्स की भाई जरूरत होती है, तो उस अकॉर्डिंग अगर आपको नोट्स की जरूरत है, जो कि बेहतरीन नोट्स आपको मिलने चाहिए, तो उसके लिए आप इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां पर से नोट्स के लिए लिंक है, उस पर क्लिक कीजिए, वहां से आप नोट्स को परचेज कर सकते हो और उसके बाद अपनी तैयारी को और बेहतरीन कर सकते हो। डन। तो करते हैं इसी बात से सेशन को स्टार्ट और देखते हैं भाई क्या क्या चीजें पढ़ने वाले हैं आज। तो भाई प्रायिकता चैप्टर में सबसे पहले कुछ कॉन्सेप्ट हैं जो कि हमें पता होना चाहिए, जो कि सीधे आपके एमसीक्यूज में पूछे जाते हैं और नॉर्मली आपको पता भी होना चाहिए। भाई कॉन्सेप्ट कुछ ये है कि अभिप्रयोग क्या होता है, ट्रायल क्या होते हैं, ठीक है। तो इसकी बात करें, किसी भी यथोचित प्रयोग को करने की प्राय प्रक्रिया को एक अभिप्रयोग कहा जाता है। यानी कोई भी प्रयोग जब आप करते हो, मान लो कि आपने एक कॉइन को उछाला, ठीक है, तो ये क्या हो रहा है, आप एक अभिप्रयोग कर रहे हो, ट्रायल कर रहे हो। डन, चलो ठीक है। उसके बाद भाई प्रारंभिक घटना क्या होती है, यानी कि एलिमेंट्री इवेंट क्या होते हैं। तो इसमें होता है किसी भी यथोचित प्रयोग के किसी भी अभिप्रयोग में प्राप्त प्रत्येक परिणाम को उस प्रयोग की एक प्रारंभिक घटना कहती है। जैसे कि आपने एक कॉइन को उछाला और आया हेड, ठीक है, तो उसमें वो प्रारंभिक घटना क्या है, हेड आया है, ठीक है। तो यानी जो भी चीजें आती है आपके सामने उसे प्रारंभिक घटना कही जाती है। डन, चलो ठीक है। उसके बाद मिश्रित घटनाएं क्या होती है, तो मिश्रित घटना की बात की जाए यानी कंपाउंड इवेंट की बात की जाए तो किसी यथाचित प्रयोग से जुड़ी ऐसी घटनाएं जो दो या दो से अधिक प्रारंभिक घटनाओं को मिलाने से प्राप्त होती है। यानी कि कहा जाए आपने एक कॉइन उछाला, ठीक है, अब उसके बाद दूसरा भी उछाला, एक सिक्का उछाला दूसरा भी उछाला, तो दो अलग अलग घटनाओं को मिश्रित कर रहे हो ना, तो उस कंडीशन में यहां पर उसे मिश्रित घटना कहा जाएगा जब दो बार उछाला जाएगा तो। डन, तो उसे मिश्रित घटनाएं कहते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट पे। अगला क्या है, तो अनुकूल प्रारंभिक घटनाएं क्या होती हैं, यानी कि फेवरेबल एलिमेंट्री इवेंट क्या होते हैं। यानी कि भाई इसके अंदर के एक प्रारंभिक घटना को किसी मिश्रित घटना के अनुकूल घटना कहते, घटना कहते हैं यदि वह प्रारंभिक घटना मिश्रित घटना की शर्तों को संतुष्ट करे। यानी कि क्या होता है कि भाई अगर आप जैसे कि दो कॉइन आप उछाल रहे हैं और आपको कहा जाए कि भाई पहले पे हेड आना चाहिए दूसरे पे टेल आना चाहिए, तो यहां पर जो चीजें आपको निकालने के लिए कही जा रही हो वो अगर टोटल में एग्जिस्ट कर रही है तो वो आपकी क्या है, अनुकूल प्रारंभिक घटनाएं हैं। तो भाई जाहिर सी बात है, अब एक एक बैग के अंदर चार लाल है और पांच हरे बॉल हैं, आपने एक हाथ अंदर बॉल डाली और एक बॉल निकाली, अब कहा लाल की प्रायिकता निकालो, तो यहां पर एक प्रारंभिक घटना क्या है जो आपके सामने आया होगा और वो उस कंपाउंडेड यानी कि उस मिश्रित घटना के अंदर अवेलेबल था ना, उसमें एग्जिस्ट कर रहा है। अब ऐसा तो नहीं लाल और काले बॉल हैं और कहे भाई हरे की प्रायिकता निकालो, तो ऐसा थोड़ी होगा, पर उसमें होना चाहिए, उसके मिश्रित घटना के शर्तों को संतुष्ट करना चाहिए, भाई करना चाहिए था तभी उसमें प्रायिकता निकलेगी। चलो ठीक है। उसके बाद क्या है, घटना का निषेध क्या होता है, यानी कि निगेशन की बात कर रहे हैं, तो इसके में क्या होता है, यदि आ, किसी भी यदाचित प्रयोग में संबंधित किसी घटना, किसी भी घटना जो कि प्रारंभिक हो चाहे मिश्रित हो, उसमें ए के संग ए, ए के संगत एक दूसरी घटना ए डैश होता है, यानी एक घटना क्या है ए है और एक क्या होता है ए डैश होता है। ठीक है भाई। अब ये होता क्या है, तो भाई जो केवल तभी घटित होता है जब ए डैश घटित नहीं होता, यानी ए तब घटना घटेगी जब ए डैश नहीं घटेगी। ओके चलो भाई, अब इसमें इस प्रकार की घटना ए डैश का घटना ए के निषेध कहलाता है, यानी इसमें क्या है, जब एक घट रहा है दूसरा नहीं घट रहा है तो वो ए डैश ए का निषेध है, ठीक है, निगेशन है, और उसमें कहा जाता है P A P A dash के बराबर है। अब ये सॉरी इन दोनों का योग जो है वो एक के बराबर। अब मैं तुम्हें इसमें बता देता हूँ कि इसके अंदर ये होता है कि भाई अगर आप किसी में कहोगे कि भाई वो जीतेगा, तो भाई दूसरा ऑप्शन क्या है, हारेगा, भाई वही दो ऑप्शन है, या जीतेगा या हारेगा। ओके, तो भाई अगर कहा जाए जीतने की कोई प्रायिकता, अगर वो जीत गया तो हार जाएगा, दूसरा वाला हार जाएगा, ठीक है, यानी अगर वो जीत गया तो हारा नहीं है, अगर वो हार गया तो जीता नहीं है। तो वही चीजें यहां पर, अगर एक घट रहा है तो दूसरा नहीं घटेगा और दूसरा घट रहा है तो पहला नहीं घटेगा। ओके, और कुल प्रायिकता याद रखना, टोटल probability, कुल प्रायिकता जो होती है वो एक होती है, यानी हाँ और नहीं को अगर जोड़ोगे तो ये एक आएगा। ओके, यानी कि अगर मैं कहूं पी हाँ निकालना है आपको, ठीक है, तो उसके लिए एक में से पी नहीं करना पड़ेगा, नहीं की प्रायिकता को घटाना पड़ेगा, तभी हाँ आएगा। ओके, और अगर नहीं निकालना है, यहां नहीं लिखोगे तो ये हाँ उस साइड जाएगा। डन, तो इसको आप याद रखना। ओके, चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं आगे का क्या है।
आगे की बात करें तो यहाँ पर क्या है, तो ये प्रयोगात्मक अथवा अनुभविक प्रायिकता, यानी कि कैसे प्रायिकता निकाली जाती है, उसका मेन जो कॉन्सेप्ट, मेन जो फॉर्मूला है वो क्या है। तो भाई परिभाषा, यदि किसी यदाचित प्रयोग से जुड़ी कुल एन प्रारंभिक घटनाएं, यानी कुल प्रारंभिक घटनाएं क्या एन है, ठीक है, और उनमें से एम प्रारंभिक घटनाएं किसी विशिष्ट घटना ए के अनुकूल हो, ठीक है भाई, उसमें से आप कोई चीज निकालते हो बिना देखे हुए और वो जो है वो ए के अनुकूल है और वो उसके नंबर कितने हैं, एम है, ठीक है भाई। तो घटना एक घटना के होने की अनुभविक प्रायिकता के निम्न प्रकार से परिभाषित किया जाता है, मतलब ऐसे उसको दिखाया जाता है, यानी कि उसकी जो प्रायिकता होगी, एक घटना की प्रायिकता होगी, उसमें ए के अनुकूल जो आपके परिणाम होंगे वो ऊपर होंगे और कुल कुल जो परिणाम होंगे वो नीचे होंगे, ठीक है। जैसे कि कहा जाए कि भाई, जैसे मैंने अभी बताया था कि भाई यहाँ पर अगर मान लो पांच लाल बॉल है, चार हरी बॉल है, आपसे कहा जाए कि लाल की प्रायिकता बताओ, तो लाल की प्रायिकता प्रारंभिक घटना क्या है, लाल है, तो लाल के अनुरूप, लाल के लाल के अनुकूल कौन सी घटनाएं हैं, तो इसके अकॉर्डिंग कहा जाए तो भाई लाल के अनुकूल पांच थी और टोटल कितने थे, तो नौ थे, तो पांच बटे नौ आ जाएगा, टोटल नौ है और लाल के अनुकूल पांच थे तो पांच ऊपर आ जाएगा, तो इस तरह से आंसर निकलेगा, यानी एम बटे एन आंसर होगा। डन। और याद रखना भाई, जाहिर सी बात है अगर उसमें से बॉल निकाला है तो भाई वो टोटल से तो कम ही होगा, तो यानी कि भाई m बटे एन जो होता है वो हमेशा एक से छोटा या एक के बराबर होगा, या जीरो से बड़ा या जीरो के बराबर होगा, उससे आगे पीछे नहीं होता। यानी प्रायिकता हमेशा जीरो और एक के बीच में होती है, प्रायिकता हमेशा जीरो और एक के बीच में होती है, इससे ना एक से ज्यादा हो सकता है और ना जीरो से कम हो सकता है। डन, ना एक से ज्यादा हो सकता है ना जीरो से कम हो सकता है, इनके बीच में ही प्रायिकता होगी। डन, चलो ठीक है। और वही चीज यहां पर प्रायिकता जीरो और एक के बीच में होती है। ओके, चलो भाई आते हैं नेक्स्ट पे, और आगे क्या है, तो आगे के हम इसमें करने वाले हैं इसके कुछ और भी जो क्रियाकलाप है उसके आधार पर हम चीजें पढ़ समझेंगे। जैसे कि एक सिक्के को उछाला जाए तो इस सिक्के को उछाला जाए तो क्या आएगा, तो या फिर हेड आएगा या फिर टेल आएगा, ठीक है, या फिर आपका चित आएगा या पट आएगा, ये चीज आएगा। अब ये हेड या टेल आ रहा है तो उसमें सिक्के की प्रायिकता की बात की जाए तो यहां पर हमारे पास क्या है, तो प्रायिकता या फिर हेड की आएगी या फिर टेल की आएगी, और हमें पता है इसके अंदर एक हेड है और एक टेल है, यानी कि इसमें हेड की प्रायिकता कितनी है, तो हेड एक ही तो है और कुल दो है, तो ये आ जाएगा। टेल निकाला जाए, टेल एक है और टोटल तो दो पॉसिबिलिटीज है यहाँ पे। ओके, तो ये था। दो सिक्कों की बात की जाए नहीं, फिर से अगर दूसरा सिक्का भी उछाला गया तो उसमें भी आपका हेड और टेल आ सकता है, तो उल्टा लिख दिया भाई। यहां पर क्या चीज है, ये हेड है और ये टेल है, यहां पर भी ये हेड आ गया और ये टेल आ गया, ठीक है। और इसकी पॉसिबिलिटीज क्या आएगी, तो पॉसिबिलिटीज की बात की जाए तो हेड हेड आएगा या हेड टेल आएगा या टेल हेड आएगा या टेल टेल आएगा, भाई ये चार पॉसिबिलिटीज हैं, ठीक है। भाई अगर दो कॉइन को उछालोगे तो या फिर दोनों हेड आएंगे, या पहला हेड दूसरा टेल आएगा, या पहला टेल दूसरा हेड आएगा, या फिर दोनों टेल आएंगे, यही चार, चार चीजें हो सकती है। याद रखना कि अगर एक सिक्के में कुल पॉसिबिलिटीज दो है कुल संभावनाएं दो हैं तो उसी अनुसार अगर उसके सिक्के बढ़ाए जाएं तो इसमें n का मान कितना होगा, तो दो की घात दो होगा, क्योंकि दो सिक्के की बात कर रहे हैं तो ये इसमें चार आएगा। क्या चार है? तो भाई हाँ। अगर तीन सिक्के की बात की जाए तो इस कंडीशन में दो की घात तीन आएगा, यानी दो दूनी चार दूनी आठ आएगा। यानी अब इसका जो तीन सिक्कों वाला उछालेंगे तो उसमें आठ आएंगे, और वो कैसे? तो भाई उसको बनाने के लिए चार हेड लिखना पड़ेगा और चार टेल लिखना पड़ेगा, ठीक है। और भाई यहाँ पर दो हेड और दो टेल लिखा, भाई दो हेड और दो टेल लिखा, और फिर head tail head tail head tail head और टेल, भाई ये चीज चल रही है। ये टोटल आपके सामने आठ आ गए, और ये आठ पॉसिबिलिटीज बनेगी जब आपके पास तीन सिक्के उछालने के लिए कह दिया जाए, ठीक है। तीन सिक्के उछालोगे तो ये पॉसिबिलिटीज बनेगी। तो ये आपके सामने मैंने बता दिया कि कैसे सिक्कों को उछाला जाता है, उसके अनुसार आपके क्वेश्चंस भी ट्राई करेंगे। ओके, चलो भाई, हाँ जी। तो नेक्स्ट है भाई एक पासे को फेंकने की बात करें तो पासे की अगर मैं बात करूं तो पासे में क्या होता है, तो पासे में हम देखते हैं कि पासे की पॉसिबिलिटीज यानी कि इसके अंदर जो अंक होते हैं वो आपके पास एक आएगा, दो आएगा, तीन आएगा, चार आएगा, पांच आएगा या छह आएगा। भाई ये आपके पास है जो इसमें से अंक आ सकते हैं पासे में। डन। अब इसी में से आपसे प्रायिकता पूछी जा सकती है, तो इसमें हमें पता है कुल जो है इसके जो कुल आ रखा है वो कितना है, छह है, ठीक है भाई, कुल तो छह है इसके अंदर। अब इसमें से कहे पांच आने की प्रायिकता क्या है, भाई पांच नंबर आने की प्रायिकता क्या है, तो पांच तो एक ही बार है, तो भाई पांच आने की प्रायिकता क्या होगी, तो भाई एक ही बार पांच है, टोटल कितने हैं, छह है, तो एक बटे छह आ जाएगा। इस तरह से इसकी पॉसिबिलिटीज निकलेगी। डन, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई ठीक है, तो इसको हमने यहाँ पर देख लिया। अब इसी में देखो भाई एक पासे की बात करें, अगर दो पासे की हम बात करें तो दो पासे की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर हम देख सकते हैं भाई, एक मिनट, दो पासे में यही आपको पहले बता देता हूँ। एक पासे की बात करें तो एक आएगा यानी कि छह ही आ रहा है। अगर दो पासे की बात करें तो दो आएगा यानी छह छह छत्तीस पॉसिबिलिटीज आ जाएगी। टोटल कितनी, छत्तीस पॉसिबिलिटीज आ जाएगी। और वो कैसे आएगी तो मैं उसको बता देता हूँ यहाँ पर कि यहाँ पर आप देख सकते हो टोटल छत्तीस यहाँ पे आपके पास है। कैसे, अगर दो पासे आप उछालोगे तो या फिर पहले में एक आएगा दूसरे में एक आएगा, पहले में एक दूसरे में दो आएगा, पहले में एक दूसरे में तीन, एक चार, एक पाँच, एक छः आएगा। उसी तरह से आगे चले दो एक दो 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 तीन दो चार दो छः आएगा। उस तरह से टोटल करोगे तो छः छः तक यानी छत्तीस पॉसिबल आउटकम्स आपके पास आएंगे। कुल संभव परिणाम होंगे वो छत्तीस होंगे। डन। और इसी के आधार पर क्वेश्चंस भी करेंगे हम। ओके चलो, अब इसके बाद नेक्स्ट की बात करते हैं तो ताश के पत्ते की बात करते हैं। तो ताश के पत्ते की अगर हम बात करें तो ताश के पत्ते कुल कितने होते हैं, तो कुल पत्ते बावन होते हैं। तो ताश के पत्ते कुल तो बावन होते हैं, ठीक है भाई, कुल पत्ते बावन होते हैं, जिसमें से कि क्या होते हैं तो भाई दो काले और दो लाल होते हैं। यानी आप देख सकते हो दो काले आ रखे हैं, ये दोनों काले आ रखे हैं और दो लाल आ चुके हैं, ये दो लाल हैं और ये दो काले हैं, ठीक है। मतलब ये चार टाइप के होते हैं इसके अंदर। यानी कि इसमें मैं कहूं हुक्म और चीड़ी जो है, यानी इसमें हम बात करें तो इसके अंदर भाई जैसा कि मैं इस बावन को यहीं लिख देता हूं, मैं इस बावन को यहां पर लिखा, इसमें से देखो ये आते हैं, ये वाले हुक्म के पत्ते तेरह पत्ते होंगे। उसके बाद यहां पर देखें ईंट जो है, ईंट मतलब बात की जाए तो डायमंड जो है, ठीक है। और इसमें देखें तो ये भी तेरह पत्ते होते हैं। इधर जो चिड़ी की बात करें तो ये चिड़ी है तो ये भी तेरह पत्ते होंगे। और उसके बाद ये इसकी बात करें तो ये आपके पास है पान और ये भी तेरह पत्ते, तेरह तेरह पत्ते इस सब के होते हैं। अब वो तेरह पत्ते कौन से होते हैं, यानी आपके पास जो बावन पत्ते होंगे ना उसमें से तेरह पत्ते ऐसे होंगे जिसपे ये फिगर छपी हुई होगी और इसे क्या कहा जाता है, इसे कहते हैं हुक्म कहते हैं। ओके, उसके बाद भाई ईंट जो है ऐसे छपे हुए लाल वाले ऐसे छपे हुए पत्ते तेरह पत्ते होंगे, ऐसे छपे हुए तेरह होंगे, ऐसे छपे हुए तेरह होंगे। और वो तेरह पत्ते कौन से होते हैं, तो उसकी बात अगर मैं करता हूं तो वो तेरह पत्ते आपके पास जो होते हैं वो ऐसे होते हैं, यानी एक किसी एक को हम पेयर को हमने यहाँ पे दिखा दिया। अब देखो ये हुक्म की बात करें उसी के तेरह पत्ते हैं, कौन कौन से हैं, तो भाई एक इक्का होता है, फिर उसके बाद दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस तक होता है, दस तो हो गए। उसके बाद जैक क्वीन किंग होता है, यानी कि भाई ये है आपका गुलाम, बेगम और बादशाह, ये चीज़ आपकी होती है, ठीक है। ये टोटल तेरह पत्तों के सेट होते हैं जो कि आपके इसके भी होते हैं, इसके भी होते हैं, इसके भी होते हैं, इसके भी होते हैं, और इस हिसाब से टोटल तेरह चौके बावन होता है। डन। अब इसके अंदर देखिए भाई कितने आपके पास फेस कार्ड हैं, चेहरे वाला पत्ता कितना है, तो भाई मैं इसमें बताऊं चेहरे वाला पत्ता, चेहरे वाला पत्ता, भाई चेहरे वाले पत्ते की अगर मैं बात करता हूं तो चेहरे वाले पत्ते इसमें कितने हैं, तो चेहरे वाले पत्ते इसमें तीन हैं, तो तीन तो हुक्म के हैं भाई, तीन हुक्म के हैं, ठीक है, तीन हुक्म के हैं और तीन होंगे किसके, तो भाई यहां पर मुझे पता है भाई तीन इसके होंगे, तीन इसके होंगे, तीन इसके होंगे, तीन इसके होंगे, यानी तीन चौक बारह, यानी मैं इसमें कह सकता हूं टोटल कितने आ रहे हैं, तो ये बारह पत्ते होंगे। भाई यहां पर मैंने देखा क्या, तो भाई यहां पर देखे सबके मिलाकर चेहरा पत्ता कितने, बारह हो गए, कितने, तीन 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 तीन, चारों टाइप के पत्ते थे, चारों मिला के चार तिया बारह, यानी टोटल चेहरे वाले पत्ते कितने हैं, बारह हैं। डन, कोई दिक्कत नहीं है। चलो भाई तो इसका भी स्क्रीनशॉट हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं आगे क्या है। आगे इसके कुछ क्वेश्चन सीधे डायरेक्ट पे आते हैं, ठीक है। क्वेश्चन की हम बात करते हैं तो इसमें भाई ये क्या है, यदि एक पासे को फेंका जाए, एक पासे को फेंका जाए तो निम्न घटनाओं की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। अब हमें पता है एक पासे को फेंकेंगे तो उसके अंदर हमारे पास जो अंक आ सकते हैं वो एक दो तीन चार पाँच और छः ये है, यानी कुल संभव परिणाम जो है वो कितने हैं भाई, कुल जो परिणाम है भाई, कुल संभव परिणाम की बात की जाए तो वो हमारे पास छह है, ठीक है। अब पहले पार्ट की बात की जाए तो अभाज्य संख्या, पहला क्या है तो भाई फर्स्ट पार्ट है अभाज्य संख्या, भाई अभाज्य संख्या, तो अभाज्य संख्या की अगर मैं बात करता हूं तो कितने अभाज्य संख्या है इसमें, तो अभाज्य संख्या कौन से हैं, तो भाई दो है, तीन है और पांच है, ये तीन अभाज्य संख्या होते हैं। तो इन छह में से तीन तो अभाज्य संख्या है, यानी इसके अनुकूल भाई इस अभाज्य संख्या के अनुकूल परिणाम कितने हैं तो तीन है, और कुल संभव परिणाम छह है, तो इसको अगर काटेंगे तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, यानी प्रायिकता एक बटे दो आ चुका है। डन, कोई दिक्कत नहीं है। चलो भाई अब आते हैं सेकंड पार्ट पर। तो दूसरा क्या है, दो या तीन का गुणज, दो या तीन का गुणज, यानी दो का गुणज भी चल जाएगा, तीन का भी चल जाएगा। तो दो के गुणज की बात करते हैं तो कौन कौन से आ रहे हैं, तो यहां से मैं देखता हूं भाई क्या, दो या तीन का गुणज, भाई ये दो या तीन का, तीन के गुणज की बात करें, दो के गुणज कौन सा है, तो भाई मैं इसके अंदर देखता हूं, भाई दो के गुणज की बात करूं तो भाई दो का गुणज ये है, ये है, ये है, तीन के गुणज की बात किया है तो ये है, तो कितने संख्याएं होगी, तो भाई यहाँ तो हमारे पास चार संख्याएं होगी इसके अनुकूल, इसके अनुकूल चार है मतलब चार लिखा और बटे में छः, इसको काटेंगे तो दो दूनी चार, दो तिया छः, यानी कि दो बटे तीन आ चुका है, यानी फर्स्ट और सेकंड पार्ट कंप्लीट हो गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, पहला क्वेश्चन ये समाप्त हो गया। ओके, अब चलेंगे नेक्स्ट पे, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन क्या है और उसको भी करेंगे बेहतरीन तरीके से सॉल्व। ओके चलो भाई, हाँ जी, तो नेक्स्ट हमारे पास है प्रश्न नंबर दो, यदि दो पासे एक साथ फेंके जाए, दो पासे जो है वो इससे एक साथ फेंक दिए जाए तो निम्न घटनाओं की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो भाई क्या है, दोनों पासों पर समान संख्या होंगे, तो भाई यहां पर क्या है, दोनों पासों पर समान संख्या, तो भाई समान संख्या की, अच्छा पहले तो भाई कुल संभव परिणाम कितने होंगे, तो कुल की बात की जाए तो दो पासे फेंके गए हैं तो फिर छत्तीस होंगे, भाई छह छह छत्तीस होंगे, ये हमें पता है। अब समान की बात करें तो भाई समान दो पासे फेंकोगे तो समान क्या आएगा, एक एक आएगा, दो दो आएगा, तीन तीन आएगा, चार चार, पाँच पाँच, छः छः, यही छह आएंगे। यानी इसके अनुकूल कहा जाए, यानी इसके अनुकूल फर्स्ट पार्ट के अनुकूल कहा जाए तो इसके अंदर भाई दोनों पास है, दो दोनों पर सेम आ जाए, यानी ऐसे टोटल छह हैं और टोटल है छत्तीस, और इस हिसाब से छह कम छह, छह छह छत्तीस, यानी एक बटे छह आ चुका है। ठीक है, सेकंड पार्ट की बात की जाए तो दोनों पासों पर समान विषम संख्याएं होनी चाहिए, और समान विषम संख्याएं कौन सी, तो यहां की बात करूं तो इसमें तो हमारे पास एक एक, दो दो, तीन तीन, चार चार, पांच पांच और छह छह था। ठीक है, अब इसमें कहा है इनमें से विषम संख्याएं, भाई दोनों समान होनी चाहिए लेकिन दोनों विषम होने चाहिए। अब दोनों विषम की अगर मैं बात करूं तो भाई एक तीन पांच, ये तीन संख्याएं हैं जो विषम भी और समान भी है, तो उस कारणवश इसमें हम क्या करेंगे, तो यहां पर प्रायिकता जो आएगी वो आएगी तीन बटे में छत्तीस आएगा, यानी तीन से काटा तो बारह, यानी कि एक बटे बारह आ चुका है। डन। अब इसके बाद थर्ड पार्ट पे आएंगे, भाई तीसरे पार्ट पर आते हैं। तीसरे पार्ट की बात करें, दोनों पासों पर अंकों का योग नौ होना चाहिए। अब दोनों पासों पर अंकों का योग नौ कब आएगा, तो नौ की अगर मैं बात करता हूं यहां पर, तो भाई नौ कैसे कैसे आएगा, तो नौ की अगर मैं बात करूं तो भाई हमारे पास आ सकता है या फिर छह और तीन आएगा, ठीक है, या तीन और छह आएगा, ठीक है, ये आएगा, या फिर और क्या आएगा, तो भाई पांच और चार आएगा, या चार और पांच आएगा, ठीक है, और कुछ आ सकता है छः और तीन, तीन और छः, पाँच और चार, चार और ये आ गया, और कुछ हमारे पास, तो हम कह सकते हैं चार और तीन, सात नौ, नहीं और नहीं आ रहा है, यही आ रहा है। तो हमारे पास ये चार संख्याएं आ रही है जो नौ शो कर रहा है हमें। ओके भाई, जो नौ शो कर रहा है, यानी कि यहाँ पर भाई हम क्या देखते हैं, तो यहाँ पर भाई मैं इसके अनुकूल देखता हूँ, तो भाई यहाँ पर पी ई थर्ड वार्ड के अनुकूल, तो यहाँ पे हमारे पास चार है और नीचे छत्तीस है, चार नीम छत्तीस, यानी एक बटे में नौ ये आंसर आ चुका है। डन, स्क्रीनशॉट ले लो, क्वेश्चन समाप्त। ओके, अब मैं इसी को मैं थोड़ा सा इलेबोरेट करके आपको बताता हूँ। जो हमारे पास ये है छः तीन तीन छः वाला है, तो इसको मैं अगर मैं आपको लेके जाऊँ पीछे, यहां पर जैसे कि नौ की बात हुई थी तो नौ कौन से हैं, तो भाई ये वाला नौ था, ठीक है, ये वाला नौ था, ये वाला नौ था, ये वाला नौ था। जब भी योग की बात होती है तो ये पूरा सेम चलता है हमेशा, यानी ये पूरा देखो ये नौ वाला योग ही दिख रहा है आपको, ठीक है। अगर दस की बात करें तो ये देखो दस वाला चल रहा है, अगर हम बात करें आठ की तो ये आठ वाला चल रहा है। इस तरह से आप इसमें से ये टेबल जब बना लोगे उससे आप डायरेक्टली देख पाओगे कितने जो हैं उनका योग सेम आ रहा है। ओके चलो भाई ठीक है, तो भाई मैं इसको इरेज करता हूं और चलते हैं नेक्स्ट पे। अगला क्वेश्चन हमारा ये हो गया था, ठीक है, पास वाला हो गया। नेक्स्ट पे हम आ चुके हैं, यदि दो अप क्या अपक्षतापूर्ण मतलब बिना भाई कोई पक्ष लिए हुए हैं, ठीक है, सिक्के एक साथ उछाले गए हैं, भाई दो सिक्के एक साथ उछाले जाते हैं तो निम्न घटनाओं की प्रायिकता हमें ज्ञात करनी है और वो घटनाएं क्या है, तो दोनों चित्त हों। भाई दो सिक्के जैसे उछालोगे तो आपके पास क्या आएगा, या फिर दोनों हेड, या पहला हेड दूसरा टेल, या पहला टेल दूसरा हेड, या दोनों टेल आएंगे। अब क्वेश्चन पहले वाले में कहा था भाई, पहले वाले के अकॉर्डिंग कहूँ तो यहाँ पर भाई मैं आता हूँ सीधे फर्स्ट पार्ट पे, तो भाई इसके प्रायिकता की बात की जाए तो यहाँ पर क्या है, दोनों चित्त होने चाहिए, दोनों चित्त मतलब दोनों टेल ये है, एक ही बार है। तो यहां पर भाई हम देखते हैं कुल जो इसमें कितने हैं, तो कुल जो है यहां पर ये चार है। अब इसमें ई के अनुकूल यानी दोनों टेल यानी एक ही है और बटे में चार, पहले का आंसर हो गया। एक चित्त प्राप्त होना चाहिए। सेकंड में बात कर रहे हैं भाई एक चित्त, भाई सेकंड एक चित्त कम, एक ही चित्त होना चाहिए, एक ही चीज मतलब एक और दो, दो ही तो है भाई, इसमें भी एक टेल है, एक में भी एक टेल है, तो यानी दो आ रखे हैं, यानी दो बटे में चार आएगा, काटोगे तो एक बटे दो आ रहा है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट थर्ड पार्ट की बात करते हैं, तो थर्ड पार्ट के अंदर हमारे पास पट की प्रायिकता ज्ञात करनी, एक पट होना चाहिए, पट यानी टेल होना चाहिए। टेल किसमें आ रहा है, तो भाई एक टेल यहां पर, एक टेल यहां पर है, ठीक है, इस अनुसार दो ही आ रहा है। तो यहां पर हम देख पा रहे हैं इसकी प्रायिकता जो है यह है कि भाई दो बटे चार, इसको भी काटेंगे तो एक बटे दो ही आएगा। भाई पहले में चित्त था यानी हेड था, एक हेड की बात करें तो भाई तब भी दो थे, अब की दो ए, एक पट की बात करें तब भी यही दो आ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, और इसके अनुसार हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट। फोर्थ की बात करते हैं, कम से कम एक चित्त होना चाहिए, यानी फोर्थ में क्या रहा है हमारे पास भाई, फोर्थ में कम से कम एक चित्त होने चाहिए, एक से कम चित्त नहीं होने चाहिए। भाई कम से कम एक चित्त, चित्त यानी हेड की बात करें, एक चित्त चलेगा, एक से कम चित्त नहीं चलेगा, यानी कि ये नहीं चलेगा, बाकी तीनों चल जाएंगे, यानी कि हमारे पास आ रहा है तीन बटे चार आंसर डन, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। भाई एक चित्त की बात, एक चित्त कम से कम एक चित्त होना चाहिए, एक से कम नहीं होना चाहिए। ओके, तो वो हमने एक से कम वाला काट दिया। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, तो भाई अधिक से अधिक एक चित्त होना चाहिए। अब इसी में भाई दूसरा पार्ट, भाई एक चित्त से अधिक नहीं होना चाहिए, तो भाई प्रायिकता फिर से इसमें आते हैं फिफ्थ वाले में, तो भाई एक चित्त से अधिक नहीं होना चाहिए, तो भाई एक चित्त से अधिक यानी दो चित्त वाला काट देते हैं, बाकी चल जाएगा, एक से कम चल जाएगा, एक से अधिक नहीं चलेगा, तो भाई ये हम कर सकते हैं, यानी तीन बटे चार आ गया। उसके बाद नेक्स्ट की भाई एक भी चित्त नहीं हो प्राप्त होगा, यानी एक भी आपका हेड नहीं होना चाहिए, यानी सिर्फ टेल की बात कर रहे हैं, यानी ये वाला होना चाहिए। तो यानी इस छठे की प्रायिकता की बात की जाए तो ये आपका हो जाएगा कितना, एक ही तो है ऐसा, तो बटे में चार, ये आंसर आ चुका है, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, क्वेश्चन समाप्त। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट टाइप में और देखते हैं अगला टाइप क्या है।
तो भाई अगले की बात करें तो ये चौथा हमारे पास है, इसमें तीन सिक्के एक साथ उछाले गए हैं भाई, तीन सिक्के उछाले गए हैं, यानी कि मैं इसमें लिख देता हूं क्या आएगा भाई, या फिर तीनों हेड होगा, यानी कि इसको लिखने के लिए चार बार हेड लिखना पड़ता है और चार बार टेल लिखना होता है, ठीक है, और फिर दो बार हेड दो बार टेल और दो बार हेड और दो बार टेल, ठीक है, फिर head tail head tail head tail head tail, और इसमें कुल कितने हैं, तो कुल आप देख पा रहे हो कि भाई आठ आएगा। भाई कुल आठ है क्योंकि तीन बार उछाला गया है तो दो की घात तीन जो कि आठ होता है तभी आठ आया, कोई दिक्कत नहीं। अब इसमें पहला सभी चित्त प्राप्त होने चाहिए, पहले पार्ट की बात करें तो सभी चित्त होने चाहिए, तो इसकी प्रायिकता क्या होगी भाई, सभी चित्त, सभी चित्त कितने, सभी हेड होने चाहिए, तो सभी चित्त हमारे पास तीनों हेड है, एक ही बार तो है, तो एक ही बार तो क्या आ जाएगा, तो ये हमारे पास एक बटे में कितना है तो आठ आ गया। सेकंड की बात करें तो भाई दो चित्त प्राप्त होने चाहिए, दो चित्त चाहिए, यानी दो हेड वाले की बात कर रहे हैं, तो इसके अनुकूल जो प्रायिकता है, तो दो चित्त वाले कौन से, दो हेड किसमें है, तो एक इसमें, एक इसमें, एक इसमें, तीन ही बार तो दो हेड है, ठीक है, तो यानी हम लिखेंगे तीन बटे में आठ आ गया। उसके बाद थर्ड पार्ट की बात करें तो एक चित्त प्राप्त होना चाहिए, कितना भाई, एक चित्त प्राप्त होना चाहिए। तो भाई एक की बात करें, एक वाले देख लो भाई कहाँ कहाँ है, तो भाई एक की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर एक हमारे पास किसमें है, तो एक इसमें, एक इसमें, एक इसमें, तीन ही बार जो है वो एक चित्त है, तो यानी इस अकॉर्डिंग कितना आ रहा है, तो तीन बटे आठ आ रहा है, ठीक है। उसके बाद भाई कम से कम दो चित्त होनी चाहिए, दो से कम नहीं चलेगा भाई, कम से कम दो चित्त चाहिए, दो से कम नहीं चलेगा, दो से कम मतलब एक वाले काटते हैं, तो भाई ये तो चल रहा है, ये तो चल रहा है, ये तो चल रहा है और ये चल रहा है, इससे कम वाले नहीं चलेंगे, यानी यही चार आ रहे हैं भाई, यही चार आ रहे हैं। तो इसमें भाई कम से कम दो चित्त कहा था, तो उसके अकॉर्डिंग भाई कम से कम दो लिया, दो से कम वाले नहीं लिए हैं, तो इसके लिए कितने भाई चार आ गए और बटे में आठ, यानी इसको काटा तो एक बटे दो, यानी एक बटे दो आ गया। उसके बाद नेक्स्ट ज्यादा से ज्यादा दो दो चित्त प्राप्त होनी चाहिए, यानी दो से ज्यादा नहीं चाहिए, ठीक है। पांचवा भाई दो से ज्यादा नहीं चाहिए, तो दो से ज्यादा वाले को काट दो, दो से ज्यादा चित्त कौन से हैं, तो दो से ज्यादा चित्त ये वाला है, बाकी सारे दो से दो हैं या दो से कम है, तो भाई ज्यादा से ज्यादा दो मतलब दो से ज्यादा नहीं चाहिए, यानी कि इसको काट दिया, यानी सात आपके पास हैं, यानी कि हमारे पास ऑप्शन आ गया क्या, मतलब प्रायिकता क्या आ गई सात बटे आठ आ गया। चलो कम से कम एक चित्त होना चाहिए, मतलब एक से कम नहीं चलेगा, कम से कम एक चलेगा भाई, एक चित्त होना चाहिए, तो एक से कम वाला कौन सा है, तो ये नहीं चलेगा, बाकी सब चलेंगे, ठीक है, यानी कि सात आ रहा है, तो यानी इस छठे पार्ट में हम कह सकते हैं एक बटे में आठ, ये ऑप्शन आ जाएगा, मतलब ये प्रायिकता आ जाएगी। और उसके बाद भाई ज्यादा से ज्यादा सातवें पार्ट में से ज्यादा से ज्यादा एक चित्त, एक चित्त से ज्यादा नहीं चलेगा। एक चित्त से ज्यादा वाले कौन से, तो एक चित्त से ज्यादा वाले कितने हैं, तो दो चित्त वाले, ये है, ये है, ये है और ये है, ये सारे एक चित्त से ज्यादा थे। बाकी सब में क्या है, तो इसमें एक है, इसमें एक है, इसमें एक है, इसमें एक भी नहीं है, तो एक से कम तो चल जाएगा, ज्यादा नहीं चलेगा। यानी कि कौन कौन से चल रहे हैं, तो ये एक दो तीन चार, चार चल रहे हैं, यानी इसमें हम निकालेंगे प्रायिकता, और ये कितना आ गया, तो ये हमारे पास आ रहा है भाई चार बटे में आठ, यानी काटेंगे तो एक बटे दो आ रहा है।
डन। तो ये हमारे पास आ चुका है, आप इसका स्क्रीनशॉट लेते हो, यानी कि आपके पास तीन सिक्कों के बहुत से क्वेश्चंस देख लिए, और भी क्वेश्चंस के लिए आप इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सीरीज में जरूर जाना, वहां पर इसके सभी टाइप के क्वेश्चंस करवाए हुए हैं। ओके चलो भाई, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन कैसा है। हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन की बात की तो बावन ताश के पत्तों की गड्ढे की बात कर रहे हैं और उसमें से देखते हैं भाई क्वेश्चन कैसे हैं। तो उसके अंदर से क्वेश्चन में कहा गया एक काला बादशाह, भाई काला बादशाह चाहिए। तो भाई इसमें अगर मैं बात करूं भाई काला बादशाह, तो भाई प्रायिकता जो पहले वाले की है, फर्स्ट वाले की जो प्रायिकता निकाल रहे हैं, तो बादशाह कितने होते हैं? तो बादशाह होते हैं चार, और काले वाले में कितने होते हैं? तो काले वाले में दो ही होते हैं, क्योंकि काले के अंदर आपके पास चिड़ी और हुकुम था, चिड़ी में एक बादशाह होगा और हुकुम में एक बादशाह है, दो ही बादशाह हैं। इसके अनुकूल दो ही पत्ते हैं जो काले बादशाह हैं, टोटल पत्ते बावन हैं। इसको काटा तो एक बटे छब्बीस, यानी एक बटे छब्बीस आंसर आ गया। सेकंड, या तो काला पत्ता या फिर एक बादशाह, यानी या काला हो या फिर बादशाह हो। तो यहां पर हम दूसरे की बात करें तो भाई काले पत्ते कितने होते हैं? तो काले पत्ते तो छब्बीस होते हैं, छब्बीस काले, क्योंकि तेरह हुकुम के थे, थोड़ा तेरह चिड़ी के थे, छब्बीस तो काले पत्ते थे। और कहा है या एक बादशाह होना चाहिए, बादशाह तो छब्बीस के अंदर दो थे और दो और बादशाह हैं जो लाल वाले के अंदर, यानी छब्बीस और दो अट्ठाईस हो गए, यानी कि इस अनुसार आपके पास आ रहे हैं अट्ठाईस बटे में बावन। अब इसको अगर मैं काटता हूं तो चार सत्ते अट्ठाईस, और यहां पर काटेंगे तो चार दस चालीस, चार तिया बारह, तेरह चौके बावन, मतलब ये आ गया सात बटे तेरह, ये आंसर आ चुका है, कोई दिक्कत नहीं, सात बटे तेरह आ चुका है, डन। अब इसके बाद नेक्स्ट पर चलते हैं तो काले पत्ता तथा एक बादशाह, यानी काला पत्ता होना चाहिए और एक बादशाह होना चाहिए। भाई काला पत्ता तथा एक बादशाह की बात हम करते हैं तो यहाँ पर हम देखेंगे थर्ड में, तो भाई फिर से काला पत्ता, काले पत्ते कितने हैं तो वो भी छब्बीस होते हैं, ठीक है, और दो बादशाह लाल में भी होते हैं, ठीक है भाई दो बादशाह किसमें होते हैं, आ, लाल में भी होते हैं। इससे क्या बोला, या तो काला पत्ता या तो या एक बादशाह है, और फिर काला पत्ता तथा एक बादशाह। अच्छा इसमें क्या चीज हुआ है, इसमें देखो फर्क क्या पड़ा है, यहां पर या चल रहा था तो या कंडीशन में ये कंडीशन और ये कंडीशन दोनों को जोड़ा गया, क्योंकि इस काले में छब्बीस था और दो एक्स्ट्रा आए थे और इन दोनों को जोड़ के हमने अट्ठाईस लिखा। लेकिन इसके अंदर क्या है भाई, काला और तथा बादशाह दोनों होने चाहिए। अब दोनों होने चाहिए मतलब क्या है भाई, छब्बीस काले हो तो उसमें दो ही बादशाह होते हैं, यानी दो ही आएगा, यानी इसमें हम लिखेंगे दो बटे बावन। इसको काटा तो एक बटे छब्बीस आ गया है, यानी एक बटे छब्बीस आंसर आ गया है। उसके बाद नेक्स्ट हम आते हैं चौथे पार्ट में। चौथे पार्ट की अगर बात करें तो यहां पर हम देखते हैं भाई इसके अकॉर्डिंग गुलाम, बेगम और बादशाह, इसकी प्रायिकता। तो गुलाम कितने हैं तो तीन, चार गुलाम हैं, चार बादशाह हैं और चार बेगम हैं, तीनों चार चार यानी चार तिया बारह, टोटल बारह आपके चेहरा पत्ता थे वही है, और बटे में बावन है, चार तिया बारह और चार से काटा तो तेरह, यानी तीन बटे तेरह ये आंसर आ गया। डन। ये आपके पास गुलाम, बेगम या बादशाह का आपका ऑप्शन आ चुका है, यानी इसकी प्रायिकता आ चुकी है, क्वेश्चन समाप्त। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन कैसा है। ये आपके ताश के पत्तों वाले क्वेश्चन भी कंप्लीट होते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट पे।
अगले क्वेश्चन में हम देखते हैं, एक लौंद के वर्ष में तिरपन रविवार और तिरपन सोमवार आने की प्रायिकता। पहली बात, लौंद का वर्ष कौन सा होता है? तो ऐसा वर्ष जिसमें तीन सौ छियासठ दिन होते हैं, ठीक है, उसे लौंद का वर्ष कहते हैं। इसने कहा तिरपन रविवार और तिरपन सोमवार होने चाहिए। अब तिरपन रविवार की बात की है तो इसके अंदर याद रखना बावन गुने में चार जो होता है ये तो तीन सौ चौसठ होता है। बावन गुने में चार, चार नहीं सात, बावन गुने में सात, क्योंकि एक सप्ताह में सात दिन होते हैं ना, बावन गुने में सात जो होते हैं वो तीन सौ चौसठ होता है, और प्लस में दो ही दिन एक्स्ट्रा होते हैं, और ये दो दिन आपको क्या चाहिए, रविवार और सोमवार चाहिए, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग क्या होगा, तो भाई इसमें जो दो दिन है आपके रविवार सोमवार, इसके ऑप्शन क्या क्या बन सकते हैं, तो या फिर आपका आएगा संडे मंडे आएगा, या मंडे ट्यूसडे आएगा, या ट्यूसडे वेडनेसडे आएगा, या वेडनेसडे थर्सडे आएगा, या थर्सडे फ्राइडे आएगा, या फ्राइडे और सैटरडे आएगा, या फिर सैटरडे और संडे आएगा, ठीक है, ये चीज होगा। डन। अब इसमें से हम देख पा रहे हैं क्या चाहिए, संडे मंडे चाहिए, ऑप्शन कितने, एक दो तीन चार पांच छह सात, सात ऑप्शन है, उसमें से एक ही ऑप्शन चाहिए। इसका मतलब इसमें तिरपन रविवार, भाई तिरपन संडे और एंड तिरपन मंडे, ठीक है, ये आपके आएंगे कितने, तो एक बटे में सात, यही इसकी प्रायिकता है, बात खत्म, क्योंकि इसके सात ऑप्शन है उसमें से एक ही चाहिए आपको। ओके, एक बटे सात आ गया। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहते हैं। तो भाई अगले क्वेश्चन की हम बात करते हैं यहाँ पर, तो भैया तिरपन रविवार संडे हो गया, ठीक है। एक थैले में तीन लाल, पांच काले और चार सफेद बॉल है, ठीक है, यानी कुल बॉलें कितनी होगी, तो भाई कुल की बात करते हैं तो कुल आपके पास आ चुका है पांच तीन आठ चार बारह, बारह बॉलें हो गई है। अब इसने कहा है सफेद बॉल की प्रायिकता, यानी फर्स्ट की बात करें तो फर्स्ट में क्या है, तो भाई सफेद बॉल, व्हाइट बॉल की प्रायिकता की बात करते हैं, सफेद कितने हैं तो चार और बटे में बारह, यानी चार तिया बारह कटेगा, यानी एक बटे तीन आ गया, कोई दिक्कत नहीं। अब चलते हैं नेक्स्ट पे, तो लाल की बात करता है, प्रायिकता दूसरा वाला क्या है, रेड, लाल की बात करते हैं तो लाल की तीन है, तीन बटे बारह होगा, यानी तीन चौक बारह कट गया, और इसको हम देख सकते हैं भाई एक बटे चार लिख सकते हैं। उसके बाद काली बॉल की बात करते हैं, थर्ड मतलब काली, ब्लैक बॉल की बात करते हैं, तो ब्लैक की बात की तो ब्लैक कितनी है, तो भाई पांच है, तो भाई पांच बटे बारह कर दिया, ठीक है। अब नेक्स्ट कह रहा है चौथे पार्ट में कि लाल नहीं होने चाहिए, यानी इसने बोला क्या, लाल नहीं। अब लाल नहीं की बात अगर करना है तो इसको भाई क्या करेंगे, एक में से लाल वाले को, रेड वाले को घटा देंगे, एक में से लाल वाले को घटा देंगे, अपने आप आएगा, यानी भाई एक माइनस एक बटे चार, इसको एलसीएम लेके घटाओगे तो तीन बटे चार आ जाएगा, क्या भाई तीन बटे चार आ जाएगा। इसी तरह से ये क्वेश्चन भी समाप्त, ऐसे क्वेश्चन भी आपके पूछे जाते हैं और ये भी आने चाहिए आपको। अब चलते हैं नेक्स्ट पे, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन जो आपका आठवां क्वेश्चन है वो कह रहा है यदि एक खेल में जीतने की प्रायिकता, यानी कि हम इसमें कह रहे हैं कि भाई जीतने की प्रायिकता, भाई विन की प्रायिकता जो है वो कितनी है, 0.3 है, तो इसमें हारने की प्रायिकता, लॉस की प्रायिकता कितनी होगी ये निकालना है। तो आपको पता होना चाहिए जीतने और हारने दोनों की प्रायिकता का योग जो होता है वो एक होता है, ठीक है। तो यहां पर लॉस की प्रायिकता जो होगी, हारने की प्रायिकता जो होगी, वो एक में से विन वाले को घटाना होगा, यानी 0.3 को घटाना होगा तो 0.7 आ जाएगा, यानी हारने की प्रायिकता जो है वो 0.7 आ चुका है। डन, कोई दिक्कत नहीं है। स्क्रीनशॉट लो इसका। चलते हैं नेक्स्ट पर और देखते हैं अगला क्वेश्चन वो कैसा है।
हाँ जी, तो नेक्स्ट हमारे पास दे रखा है एक कक्षा में अठारह लड़कियां और सोलह लड़के हैं, ठीक है भाई, अठारह लड़कियां सोलह लड़के हैं, मैं लिख देता हूं यहाँ पर। गर्ल्स जो है वो अट्ठारह हैं और भाई बॉयज़ जो हैं वो सोलह हैं, ठीक है भाई। कक्षा अध्यापिका कक्षा अध्यापिका को एक कक्षा में मॉनिटर चुनना है और वह एक जैसे कार्ड पर प्रत्येक प्रत्येक विद्यार्थियों के नाम लिख देती है, मतलब बहुत सारे कार्ड, मतलब सभी बच्चों के एक कार्ड बना दिए, सब पर सब सारे सेम कार्ड हैं, सब पर सबके नाम लिखे हुए हैं, ठीक है भाई। और उसके बाद फिर वह इन कार्डों को एक टोकरे में रखकर अच्छी तरह से मिलाती है। इसके बाद वह एक बच्चे को से टोकरे में एक कार्ड निकालने के लिए कहती है। इसकी क्या प्रायिकता है कि कार्ड में लिखा हुआ नाम एक लड़की का होगा या एक लड़के का होगा। अगर मैं पहले की बात करता हूं तो इसमें क्या है, लड़की का नाम होना चाहिए, गर्ल की प्रायिकता होनी चाहिए। तो लड़की कितनी है, अट्ठारह, लड़की के अनुकूल भाई परिणाम कितने अठारह है, और कुल संभव परिणाम कितने हैं, तो सोलह दूनी बत्तीस, दो चौंतीस, भाई दोनों को जोड़ रहे हैं चौंतीस है, तो यहाँ पर कुल आपके पास चौंतीस आ रहा है, इसको काटेंगे तो ये आ रहा है नौ और ये आ रहा है सत्रह, यानी नौ बटे सत्रह आंसर आ गया। सेकंड पार्ट की बात करें तो इसने कहा है लड़का होना चाहिए, यानी बॉय। अब इसके लिए क्या है, तो सोलह बटे में चौंतीस आएगा। इसको अगर हम काटते हैं यहाँ पर तो कितना आ रहा है, तो भाई काटा तो ये आठ आया और ये सत्रह आया, और ये आ गया आठ बटे सत्रह, और ये आंसर आपका आ चुका है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। डन, ये भी कंप्लीट। आप चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन कैसा है, उसको भी करने वाले हैं बेहतरीन तरीके से सॉल्व। ओके चलो नेक्स्ट हमें देखा है, यह, यह दिया हुआ है कि तीन विद्यार्थी एक समूह में दो विद्यार्थियों के जन्मदिन एक ही दिन न होने की प्रायिकता इतनी है, यानी दोनों विद्यार्थी दो विद्यार्थी हैं भाई, तीन तीन विद्यार्थियों के समूह में दो विद्यार्थियों के जन्मदिन एक ही दिन होने की प्रायिकता इतनी है, नहीं होने की प्रायिकता इतनी है। अब कहा है इसकी क्या प्रायिकता है कि इन दो विद्यार्थियों का जन्मदिन एक ही दिन हो, ठीक है। तो यहां पर हम देखेंगे इसके अंदर क्या, तो भाई इसके हल में भाई मैंने लिखा कि भाई जन्मदिन एक ही दिन होने की, यानी कि प्रायिकता क्या क्या रखा है, एक ही दिन, एक ही दिन होने की, ठीक है। तो ये क्या है, तो इसको बात इसकी बात करें, मैं इसको ऐसे लिख देता हूं भाई एक ही दिन होने की, इसको मैंने ई मान लिया। अब इसकी प्रायिकता कितनी, ये कितने हैं, तो इसकी बात करें तो इसके अनुकूल जो परिणाम है आपका वो आपका है 0.992 है। इसी में अगर मैं कहूं कि नहीं होने की, यानी ई डैश की बात करें तो ये कैसे होगा, तो इसको एक में से इसको घटाना होगा 0.992, और इसको घटाते ही आगे कितना 0.008 ये आ चुका है, ठीक है। यानी एक ही दिन उन दोनों विद्यार्थियों के जन्मदिन ना हो, मतलब हो, देखो नहीं होने की प्रायिकता, एक ही दिन नहीं होने की, भाई नहीं लिखेंगे यहाँ पे, नहीं होने की प्रायिकता जो है वो इतनी है, तो भाई एक ही दिन होने की प्रायिकता कितनी होगी, ये होगी। डन, कोई दिक्कत नहीं है। चलो भाई इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये भी क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है। और इसी क्वेश्चन के साथ हमारा आज का सेशन भी समाप्त होता है, जिसमें हमने प्रायिकता चैप्टर के सभी कॉन्सेप्ट को क्लियर किया, उसके साथ ही साथ बहुत से बेहतरीन क्वेश्चन जो है जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट थे वो भी कंप्लीट कर लिए हैं। तो भाई ये भी सेशन आपने कंप्लीट देख लिया होगा। और इसी के साथ भाई इससे पहले के हमने सभी चैप्टर के सारे, मतलब सारे के सारे एक से लेकर पूरे चैप्टर जो पंद्रह आपके हैं सभी के सुपर 30 मिनट रिवीजन हमने कंप्लीट कर लिए हैं, यानी मात्र 30 मिनट के अंदर पूरे चैप्टर को फुल्ली रिवाइज हर एक चैप्टर को किया है, यानी छोटा टाइम और बड़ा धमाका। तो भाई ये सीरीज तो आपने जरूर देखा, नहीं देखा तो जरूर देख लेना कि इसके सारे के सारे वीडियोस जो कि हमने पूरे पंद्रह चैप्टर के कंप्लीट कर लिए हैं। और साथ ही साथ इसके बाद मैं आपको बताना चाहता हूँ कि भाई इन चीज़ों को अपने फ्रेंड सर्कल में भी जरूर शेयर कर देना कि भाई उनको भी इसका फायदा मिल पाए। भाई आपको फायदा मिल रहा है, उनको फायदा मिले तो बहुत अच्छी बात होगी। इसी के साथ करते हैं आज के सेशन को यहाँ पर समाप्त। और भाई मैं आपको फाइनली बताना चाहता हूँ मैग्नेट ब्रेन के बारे में। तो भाई मैग्नेट ब्रेन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करता है केजी से ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं एक दो चैप्टर फ्री उसके बाद पैसा, तो भाई ऐसा यहाँ कुछ नहीं है। यहाँ पर हर चीज़ मिलती है, हाई क्वालिटी एजुकेशन, और वो भी हंड्रेड परसेंट फ्री। ओके। और भाई यहाँ पर आपको जैसे कि मैंने बताया इंग्लिश मीडियम में C B C B S E English medium का पूरा सिलेबस केजी से ट्वेल्थ तक आपके लिए अवेलेबल है। उसके साथ N T S C olympiad, C U T जैसे कॉम्पिटेटिव लेवल के एग्जाम की प्रिपरेशन भी करवाई जाती है। साथ ही साथ स्पोकन इंग्लिश भी अवेलेबल है। और हिंदी मीडियम की बात की है तो सातवीं से बारहवीं कक्षा तक सभी विषय वो भी कंप्लीटेड है। और इसमें भी C B S E, U P board, Bihar board, साथ ही साथ कोई भी जो बोर्ड हैं जो NCERT रिलेटेड हैं, जैसे कि M P board, Rajasthan board, Jharkhand board और भी कोई भी बोर्ड है जो NCERT रिलेटेड, उनके सभी के सारे वीडियोज़ यहाँ पर ऑलरेडी अपलोडेड हैं। यानी आपको जस्ट जाना है इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पे, वहां पर आपको प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी और वहां से आप सभी चैप्टर के सारे वीडियोस देख सकते हो। डन, कोई दिक्कत नहीं। और इसी इन्हीं सबको आप हमारे वेबसाइट www.magnetbrains.com या फिर हमारे मोबाइल एप्लीकेशन Magnet Brains पर भी बिल्कुल सिस्टमेटिक और अरेंज फॉर्म में देख सकते हो। डन। तो चलो भाई इसी के साथ करते हैं आज के सेशन को समाप्त। वीडियो अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर तो आप करते रहिए। Okay bye, thank you.